आप सब एक दम अच्छे होंगे और आज के दिन की शुरुवात करते हैं आज जल्दी उट गई थी तो कुक के उठने से पहले मैंने काफी काम कर लिया है दूद्बो बॉयड हो गया है यहां दाल बी बनकर रेडी हो गई है अरभी की सब्जी बनाने वाली हो तो उसके लिए मैंने अरभी को बॉय कर लिया है लास्ट व्लोग में मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि मेरी सिस्टर को पीरिट्स के टाइम में बहुत तकलीफ होती है उसकी ये प्रॉब्लम ठीक हो गई थी बट अभी सड़न फिर से स्टार्ट हो गई उसे पिछले दो तीन मेने से बहुत जादा अन्वेरेबल पेन होता है तो अभी थोड़ी देर में बस हम अपनी गायने के पास जाने वाले हैं बाकी की सारी अपडेट्स मैं आपको आने वाले व्लॉग के थरू देती रहूंगी कढाई एकदम गरम हो चुकी है मैंने इसमें डाला है मस्टरड ऑओल मैंने इसमें डाला है हीन, जीरा, अजवाईन और मिर्ची को इस तरीक से सलिट करके डाल रही हूं इसके बाद मैस में डालोंगी Christians दो मैस में मिक्स कर रही हूँ क्का भाप व्लों धा है बस हम पहुचने वाले हमाई दॉक्टर के पास इस वक्ट शिखा बहुत पेइन में थी विचारी सीधी भी नहीं खड़ी हो पारे थी तो एक बार हम डॉक्टर को चेक अप करा ले उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ सो अभी हम लोग घर जा रहे हैं डॉक्टर ने सारे चेक अपस अच्छे से कर ली हैं ऑन स्पोर्ट उन्होंने कुछ टेस्ट बोल दिये थे वो भी तुरंत के तुरंत हमने वहीं कर वाली हैं बाकी जैसे ही रिपोर्ट आती हैं और डॉक्टर क्या बताती हैं वो सब में आप क्लिप सुनिये का आप लोग अपन कर देगी तो आप कैसे करोगे बेटू आप नहीं कर पाओगी है हो गया तो आप कर दे अच्छे कैसे गरम हो रहा है तो यह देखिए इनका ऐसे गैस के पास बोटल रख देते हैं और इनका दूद गरम हो जाता है यह नया इंवेंशन कि जस आशिश का कॉल आया कि बहन कल अर्ली मॉनिंग हमें सेवें थर्टी तक एनिहाओ घर से निकल जाना है क्योंकि शिखा को हॉस्पिटल एडमिट करना है तो मैं बस फटा फट लग गई कल दिन के लिए क्योंकि इंदर का शूट है वो नहीं जा पाएंगे और आशिश घ कि वज़े से बहर कपड़े भी नहीं सुखा पा रही हूं तो यहां कमरे में इस तरीके से स्टैंड पे लगा दिये कपड़े कल के लिए अभी मुझे बहुत सारे तयालियां करनी है उम्मीद करती हूं आप लोग यह सब चीज़े समझ पाएंगे तो इस व्लोग को मैं यह आल रखे तिल जैंड बबाए तेक्यर